हाई गाइज वेलकम टू टॉकन टिप्स माई नेम ही जमरी दुकवाद दोस्तों मेरे हाथों में देख रहे हैं यह है कैनन का 50 mm प्राइम लेंस जिससे मैंने फिलिप कार्ट से पर्चेश किया है और पर्चेश किया तीन से चार दिन हो गया है लेकिन मैंने अभी तक से अभी और बताऊंगा कि इस फिप्टी में प्राइम लेंस के और क्या डिस और दो चीज आपको बताऊंगा तो आप इस वीडियो में बने रहे यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कर देजएगा और आप पहली बढ़ा है तो चैनल को इस अप्रक अज़िज इस डब्वे को ओपन करने के बाद हमें यह लेंस मिलता है और यह है कैनन का 50 mm प्राइम में का फीटीपी में प्राइम में किया और अब मैंने एक अलग से फिप्टी में प्राइम लेंस पर्चेश किया देखिए कहा था है कि इसके बीना जो एक अधुरा है अगर आपको एक अच्छा बेक्राउंड ब्लर बाला फोटो और वीडियो कैप्चर करना है तो इसके बीना एक डिसलार अधुरा है तो फिलिपकार्ट का ही मिलेगा और यह यूजर मैनुवर है जिसे कोई नहीं पढ़ता है मैंने भी नहीं पढ़ा है सब चीज इसी तरह सिख लेता है यार कोई पढ़ता ही नहीं अब लेंस के बारें बात करतें देखिए यह है 50 mm प्राइम लेंस का मतलब होता है कि इसमें हम जूम नहीं कर सकते हैं यह 50 mm पर पहले से ही 6 है और इसके अंडर ही हम फोटो कैप्चर करेंगे या वीडियो रिकॉर्ट करेंगे जो भी इससे फोटो लेंगे वह 50 mm के डिस्टेंस कवर करके यह फोटो लेगा और विडियो कैशर करेगा एक चीज यह है कि इसका आपार्च का सिंपल मैं अगले वीडियो में आपको दिखा दूँगा एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और इसके अलावा इसका एडवांटेज यह है कि अगर बेक्ग्राउंड ब्लर वाले फोटो और वीडियो हमें कैप्चर करने हैं तो काफी मस्त वीडियो और फोटो यह कैप्चर यूज करते हैं और आपके पास एक किट लेंस है और पहले से आप 18 mm पर कोई वीडियो शूट करते हैं वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और जब इससे लगाएंगे तो आपका आधा कुछ ही भाग जो है वह वीडियो रिकॉर्ड होपाँ है क्योंकि यह 50 mm पर सेट है और आप पहले से 18 mm पर वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो थोला सा इससे जो भी अब्जेक्ट करना पड़ता सोरी डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ता है अगर आप इंडोर वीडियो रिकॉड करते हैं घर में वीडियो रिकॉड करते हैं तो रूम थोड़ा सब बड़ा होना चाहिए यानि की रूम की लंबाई 7-8 मीटर होगा और कैमरा कम से कम आप से 4 मीटर के दूरी पर हो और आपके पीछे जो भी background हो वो background से आप एक मीटर आगे हो जैसे यह दीवार देख रहा है दीवार से मैं एक मीटर आगे हूं और अभी मैं यह kit lens से इस विट कर रहा हूं तो camera मेरे से 2 मीटर आगे हैं लेकिन अगर इससे हमें record करना होगा तो camera को 4 मीटर पीछे करना होगा तब जाके अच्छा सा जो जितना भी फ्रेम में आ रहा है इतना आप आपाएगा नहीं तो सिर्फ अगर इस लेंस से मैं वीडियो रिकॉर्ड करता ह है बाकी यह एक अच्छा लेंस है एक बढ़ी आलेंस है आप इसे पर्चेज कर सकते हैं अगर आपके पास एक DSLR है तो unboxing में बस यही था अगले वीडियो में मैं इससे एक outdoor में वीडियो रिकॉर्ड करूंगा और photos भी कुछ क्लिक करूंगा उसके बाद कुछ सेंपल दिखा तो मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में तो तक अपने ख्याल लेखिए गुडबाए